सो गाइज फाइनली हम लोग भूबने शोर पोज गे इट वस रियली भेडी टाप थे फोर आस बहुत ज़्यादा टायर्ड हो गए थे एंड हम लोगों जैसे ते से आज एक रूम ले लिया एंड आप लोगों को में समान दिखाती हो एंसनिया अभी गई है नहाने के लिए अभी भज रहा है दस तो मैं आप लोगों को बैक करके दिखाती हुए यह देखिए हमारे रूम का हालत हमारे समान पूरा गिर्या पड़ा है हर जगा पे बस अब तो सोना है तो देखती रहे हैं यहां पे हम लोग आए खाने एंड यह है मेरा मुसाफ की चेप से मदाने ड आज हम लोग है गुबनेश्वर में एंड इसे हम लोग बस यह तो ट्रेंड पकलेंगे तो आज हम गुबनेश्वर गुबनेवाले हैं अभी हम लोग जा रहे है धोली एंड उसके बास हम लोग जाएंगे लिंगरास टेंपल यह है लिंगरास टेंपल लेकिन बात में आते इदर से जाता है पूरी एंदर से जाता है धोली तो हम लोग अभी धोली जा रहे हैं तीन किलोमीटर का दूरी में हैं यहाँ पे हम अभी पाउज गे यहाँ पारिकिंग कर दिया कार को अभी में एक तू बकेट हैट खर दूंगी और उसके बाद चलेंगा अंदर पैन को दि और बरहसे अवहतने कोाओज दुए तो आप लोगों को इये हैं टीकेट काउंटा दे से वह से टिकेट कार्ड के अंदर आना बढ़ते हैं वाह पह अप अब लोगों को स्टम करा आएगा फेर ये अंधिसाज डेयु आली से अली आहां तक छोड़ý एंदेखिये बहुत फेरे अबेर में ये सब चित चित दुकान लगा हुआ है अज़ हम लगे ये पैना कैसे लग रह रहे है कमें से बताइसmen बने न स्टैचूस एंड गाइस यह है धोली का स्थूपा जोहां पे सम्राद अशोक कालिंगा वर्ड एंड उन सब चीजों के बारे में बताया गया है लेकिन हम लोग हो गए थे लेट क्योंकि साम हो गया था और यहां पर कुस लाइटिंग शो स्टार्ट होने वाला था तो आगे कर देखने के लिए आप लोग देखते रही है अगर हम यहां रुके तो लेकिन हम लोग बोस्तों लिया आप चले जाएंगे अभी नेक्स अज़ी में जो स्टूपा है वो समराट असोका के बारे में बताया गया है एंसमराट असोका का बहुत कोई हिस्टिरिकल इंसीडेंट यहां पर मतलब जुरे हुए है तो मुझे तो इतना नहीं मालूम लेकिन मेरे दोस्ते मुझे जितना भी नौलेज मिला है ग्यान मिला ह उसी के बेसिस में आप लोगों को बताने का ट्राइ करूंगी अगर कुछ भी गलती होता है तो आप लोग प्लीज कमेंड में जाके मुझे रेक्टिफाइ कर देना एंड माइन मत करना मतलब जैसे के हम सब को पता है कि समराट असोक जो है वो बहुती ज़दा क्रुएल थे एड़ वास्ट बाद उसके बाद वो पूरा चेंज होके धरमा असोका में कंवड हो गए ते और यह हुआ ते जब कालिंगा वार के बाद कालिंगा वार में बहुत सारे लोग मतलब मर गए थे and उसके बाद असोका को रियलाइज हुआ कि यह मैं क्या कर रह रहु मतलब इत स्थूपा में ध्यान किया या फिर मेडिटेशन किया उसके बाद वो पूरी तरह से चेंज होके धर्मासोका में कनभड हो गए थे तो यही मुझे पता था तो यही मैं बोला